नमस्कार, स्वागत है आपका Priya's Veg Kitchen में। आज मैं आपके साथ share करने वाली हूँ sooji ka sheera। तो sooji ka sheera बनाने में बिल्कुल आसान और बिल्कुल बिना झंझट हम इसे बनाकर तैयार कर लेते हैं। अब चाहे खुद खाना हो या घर में मेहमान आए हों तो हम इसे बनाएं, लेकिन ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाने वाली एक डेजर्ट है। और असली मज़ा तो तब आता है जब सर्दियों की शुरुआत हो चुकी है और ऐसे में आप बैठे हों कंबल में और कोई गर्मा-गर्म sheera बनाकर आपके हाथ में थमा दे, तब तो इसका मज़ा दुगना ही हो जाता है। तो चलिए, आज मैंने भी बनाया है dry fruit sheera। तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे बनाया है मैंने और किन-किन चीज़ों को इस्तेमाल किया है। तो हमने चढ़ा लिया है एक पैन और इस पैन में हम डालेंगे आधा कप देसी घी। जिस पैन से हमें, जिस कप से हमने सूजी लिया है, बिल्कुल उसी का जस्ट हाफ हमने लिया है घी। तो ये है 1/3 कप हमने सूजी का लिया है। तो सूजी हम घी के अंदर डाल देंगे और बिल्कुल धीमी आंच पर हमें इसे बादामी कलर का होने तक भूनना होगा। तो बहुत ही पेशेंसली हम इसे भूनेंगे और जैसे जैसे ये भुनता जाएगा बिल्कुल ये लूज़ दिखने लगेगा घी के साथ सूजी जब भूनेंगे हम तो। तो देखिए ये बादामी कलर का हो चुका है। तो इस स्टेज पर हम डालेंगे इसमें दूध। तो 2 कप दूध हम इसमें डाल देंगे, बिल्कुल गाढ़ा दूध हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। तो 2 कप दूध हमने इसमें डाल दिया है। अब इसी में, इसी कप से हम डालेंगे आधा कप शुगर। तो ये हो गया हमारा आधा कप शुगर। शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने इसमें डाला है आधा कप शुगर। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी जाएंगे। तो 3 से 4 चम्मच हमने कटे हुए काजू, 20-25 दाने किशमिश और 4 चम्मच हमने ग्रेट किया हुआ कोकोनट यूज़ किया है। इसे हम मिला लेंगे। बिल्कुल धीमी आंच पर ही इसे हम पकाएंगे और इसी के साथ हम डालेंगे केसर इलायची का पाउडर। तो जाड़े में केसर हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो टेस्ट में तो फ़र्क पड़ता ही है, चाहे जिस भी चीज़ में आप केसर मिलाते हैं, लेकिन ये हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये पैकेट मैं दिखा रही हूँ। इस तरह के पैकेट आजकल मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं केसर और इलायची के। तो देखिए ये खिला खिला sheera हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। बिल्कुल धीमी आंच पर ही हमें पेशेंसली इसे चलाते हुए पकाना होगा। तो चलिए अब हम एक सर्विंग प्लेट में डाल देते हैं। अब हम कर देते हैं गैस का फ्लेम बंद और अब इसे हम सर्विंग प्लेट में डालकर सर्व करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक इस तरह से खूबसूरत सा सर्विंग प्लेट लिया है और इसमें हम डालेंगे शीरे को। ऊपर से थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ कोकोनट हम डाल रहे हैं गार्निशिंग के लिए और थोड़ा सा किशमिश हम और ऐड करेंगे ऊपर से गार्निशिंग के वक्त, और काजू भी हम थोड़ा सा डालकर इसे गार्निश करेंगे। ड्राई फ्रूट चाहे जो भी हो, अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स आप डालकर इसे गार्निश करें। तो लीजिए, हमारा sooji ka sheera गर्मा गर्म बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। तो आप ही बनाइए और हमें कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी बनाई हुई sooji ka sheera की रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ अगर हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल पर को सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलिए देखते रहिए अच्छे अच्छे मज़ेदार सर्दियों की रेसिपी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।